ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आइए जानते हैं तुला राशि वालों के लिए जनवरी माह 2022 का राशिफल। तुला राशि के जातकों के लिए जनवरी 2022 का महीना मिश्रित फल लेकर आएगा, क्योंकि आपकी राशि के चतुर्थ भाव में बुधदेव की उपस्थिति महीने की शुरुआत में नौकरी पेशा जातकों को अनुकूलता देने का कार्य करेगी, जिससे वे अपने करियर में उन्नति करते हुए अपने लक्ष्यों को पूरा कर सकेंगे। परंतु बुध के साथ चतुर्थ भाव में शनिदेव की भी युति होने से महीने के उत्तरार्ध में आप अपने कार्य क्षेत्र पर अपना ध्यान कार्यों से कुछ भ्रमित महसूस कर सकते हैं, जिसके कारण आपको शनिदेव अधिक मेहनत करने के लिए प्रेरित करेंगे, क्योंकि ऐसा करके ही आप अपने सभी कार्यों को समय पर पूरा करते हुए अपने बॉस व दूसरे सहकर्मियों से सराहना प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। वहीं इस माह व्यापारी जातकों की किस्मत चमकेगी और वे अपनी रणनीति व सही मार्केटिंग की मदद से अपने व्यापार में विस्तार कर सकेंगे। इस समय आपको अपने अधीन कार्य कर रहे कर्मियों का सहयोग भी मिलेगा। तुला राशि के जातकों के प्रेम संबंधों के लिए समय सामान्य से अनुकूल ही रहेगा। कई सिंगल जातक प्रेमी के समक्ष अपने प्रेम का इजहार करते हुए उनके साथ विवाह का फैसला भी ले सकते हैं। वही वो जातक जो हाल ही में किसी रिलेशनशिप में आए हैं, उन्हें इस माह पार्टनर के साथ किसी भी तरह की नोकझोंक करने से बचना होगा, अन्यथा बात इतनी बढ़ जाएगी कि आप उसे हल करने में असफल सिद्ध होंगे। इसके अलावा शादीशुदा जातकों के लिए यूं तो यह अवधि उत्तम रहेगी, परंतु कुछ जातकों के जीवन साथी को स्वास्थ्य कष्ट होने से वे अपने दाम्पत्य सुख से इस माह वंचित ही रहेंगे। हालांकि धन से जुड़े हर मुद्दे इस दौरान पूरी तरह खत्म हो सकेंगे, जिसके कारण आपको भी अपने मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी और आप अपने धन का सही इस्तेमाल करते हुए उसे किसी निवेश में लगाने का फैसला भी ले सकते हैं। तुला राशि के छात्रों की बात करें तो वे इस माह अपनी शिक्षा में सफलता हासिल करने में सक्षम होंगे, क्योंकि इस दौरान आपकी स्मरण शक्ति का विकास होगा। साथ ही आप इस दौरान रचनात्मक विचारों से भी भरपूर रहते हुए निरंतर कुछ नया सीखने व नया कोई एक्सपेरिमेंट करने में सफल रहेंगे। ये अवधि जहां उच्च शिक्षा से जुड़े जातकों के लिए भी अधिक अनुकूल रहने वाली है, तो वही प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे जातकों के लिए भी समय थोड़ा व्यस्त रहने वाला है। इसके अलावा जो छात्र विदेश जाकर पढ़ाई करने के इच्छुक थे, उन्हें भी इस दौरान अभी कुछ इंतजार करना पड़ सकता है।
हालांकि पारिवारिक जीवन में भी आपको कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आपके पारिवारिक जीवन में इस पूरे ही माह उथल-पुथल साफ देखी जाएगी, जिसके कारण आप घर पर रहते हुए कुछ क्षण आराम से नहीं बैठ सकेंगे और इसके परिणाम स्वरूप आपके स्वभाव में कुछ आक्रामकता भी देखी जा सकती है। इसलिए घर पर किसी भी सदस्य के साथ भूल से भी गलत भाषा का इस्तेमाल न करें, अन्यथा आपको नुकसान संभव है। अब बात करें तुला राशि के जातकों की स्वास्थ्य जीवन की, तो छाया ग्रह राहु का आपके राशि के अष्टम भाव में होना आपको शरीर के ऊपरी हिस्से से जुड़ी कुछ समस्या देने का कार्य करेगा। ऐसे में कुछ भी खाने से पहले विशेष सावधानी रखें और जितना संभव हो खुद को खेल कूद जैसी गतिविधियों के प्रति भी केंद्रित रखने का प्रयास करें। धन्यवाद।